laurus lab का शेयर्स पिछले कुछ टाइम से करेक्ट हुआ है और इनफैक्ट अब तो ये पाँच सौ रुपये से भी नीचे आ गया है। तो जाहिर सी बात है, अब माइंड में सवाल आ रहा होगा कि ये करेक्शन की वजह क्या है और मोर इम्पॉर्टेंटली कि क्या ये शेयर के फंडामेंटल्स में कुछ बदलाव आया है। तो यही एग्जैक्टली मैं आपके साथ ये वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ अपने पर्सनल पर्सपेक्टिव के साथ साथ। तो दोस्तों ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और अब बिना टाइम वेस्ट किए चलिए laurus labs का डिस्कशन शुरू करते हैं। किसी भी स्टॉक में अगर रिजल्ट सीजन के दौरान गिरावट आती है ना, तो उसके रिजल्ट्स तो डेफिनेटली चेक करने चाहिए, क्योंकि मोर और लेस हमारा आंसर उसी में लाई करेगा। तो laurus labs के केस में भी अगर मैं इनके लेटेस्ट रिजल्ट्स और मोर स्पेसिफिकली अगर मैं इनके रेवेन्यूज़ देखूँ, तो ये क्वार्टर में इन्होंने लगभग बारह सौ करोड़ के रेवेन्यू या धंधा किया है। अब अगर मैं इसे कंपेयर करूँ लास्ट ईयर सेम क्वार्टर से, तो इसी पीरियड में ये कंपनी ने लगभग ग्यारह सौ तीस करोड़ के अराउंड रेवेन्यू या धंधा किया था, जो छः परसेंट की ग्रोथ हुई। इनफैक्ट अगर मैं यही सेल्स आंकड़ा कंपेयर करूँ लास्ट दो क्वार्टर से, तो पिछले दोनों क्वार्टर्स में सीक्वेंशियली यहाँ पे डीग्रोथ देखी गई है और इसी पिछले दो क्वार्टर से सेल्स में डीग्रोथ के कारण मार्केट सेंटीमेंट थोड़ा सा खराब हुआ है। इनफैक्ट सेल्स की तरह अगर मैं मुनाफे के नंबर्स भी देखूँ ना, तो मोर और लेस सेम स्टोरी है। लास्ट क्वार्टर में laurus lab ने दो सौ करोड़ का शुद्ध मुनाफा या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लॉक किया है। इनफैक्ट पिछले दोनों क्वार्टर से यहाँ पे सीक्वेंशियली भी डिग्रोथ देखी गई है। लास्ट क्वार्टर में ये कंपनी ने टू हंड्रेड एंड फोर्टी वन करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया था और इसी सबड्यूड परफॉर्मेंस के चलते दोस्तों मार्केट सेंटीमेंट थोड़ा सा खराब हुआ है और जाहिर सी बात है जब सेंटीमेंट खराब होता है तो स्टॉक करेक्ट होगा। इनफैक्ट ये रिजल्ट्स के अलावा ये पूरी एपीआई और फार्मा इंडस्ट्री में एक और नेगेटिव है। ये पूरी इंडस्ट्री में रॉ मटेरियल की प्राइसिंग को लेके प्रेशर है, चाइना के सप्लाई चेन इश्यूज को लेके। तो इसी दो मेजर रीजंस के कारण ये स्टॉक शॉर्ट टर्म में प्रेशर में रह सकता है। अब हमें ये दो चीज़ें तो पता लग गई कि ये पूरी इंडस्ट्री में रॉ मटेरियल को लेके प्रेशर है, इसके साथ साथ ये कंपनी के रिजल्ट्स भी थोड़े से सबड्यूड आए हैं। तो अब अगली चीज़ जो हमें देखनी चाहिए वो ये है कि ये खराब रिजल्ट्स क्या ये चेंज इन फंडामेंटल्स के कारण है। तो उसको एनालाइज करने के लिए हमको ये कंपनी की सेगमेंट बाय सेगमेंट परफॉर्मेंस देखनी होगी और मैनेजमेंट ने जो कमेंट्री या स्टेटमेंट्स दिए हैं ना, उसको डिकोड करना होगा। एआरवी या एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी जो एचआईवी से रिलेटेड सेगमेंट को केटर करता है, ये इनका बहुत बड़ा सेगमेंट या बिजनेस एरिया है। यहाँ पे साल दर साल ग्यारह परसेंट से सेल्स में डिग्रोथ देखी गई है दोस्तों। और जो मेजर रीज़न दी जा रही है इसकी वो ये है कि इनके कस्टमर्स ने एक्स्ट्रा कोविड डिमांड के चलते दवाइयाँ डीस्टॉक करके रखी थी। मैनेजमेंट यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा है कि इसकी डिमांड अगले क्वार्टर के एंड तक ही नॉर्मलाइज होगी। तो एक टेक अवे तो यहाँ पे बहुत साफ है कि इनके एआरवी को नॉर्मलाइज होने के लिए एक क्वार्टर तो और लगेगा। पर यहाँ पे एक माइनर पॉजिटिव ये भी निकल के आ रहा है दोस्तों कि ये पूरे एपीआई सेगमेंट में से अगर मैं एआरवी का सब सेगमेंट निकाल भी दूँ तो बाकी सब सेगमेंट में यहाँ पे फोर्टी नाइन परसेंट से क्वार्टर ऑन क्वार्टर जंप देखा गया है।
एपीआई के अलावा फिनिश डोसेज या फॉर्मुलेशंस इनका दूसरा बड़ा एरिया है। यहाँ पे कंपनी चार बिलियन यूनिट्स की कैपेसिटी एक्सपांशन प्लान कर रही है, जो ये साल के एंड तक ख़त्म होगा। तो एक बार ये एडिशनल कैपेसिटी एक्सपांशन ख़त्म हो जाता है ना दोस्तों, तो बहुत हाई चांसेस है कि अगले साल से ये कंपनी को इसका सेल्स या रेवेन्यू में बेनिफिट मिले। बट डेफिनेटली शॉर्ट टर्म में इन्वेस्टर्स को यहाँ पे थोड़ी सी पेशेंस तो रखनी पड़ेगी। इनफैक्ट एफडीएफ या फॉर्मुलेशंस के अलावा भी बाकी बिजनेस सेगमेंट्स में कंपनी कैपेसिटी एक्सपांशन प्लान कर रही है और इससे एक चीज़ साफ पता लगती है कि कंपनी आने वाले टाइम में और एडिशनल बिजनेस ही एंटिसिपेट कर रही है। इनका तीसरा मेजर बिजनेस वर्टिकल है लॉरस सिंथेसिस या सीडीएमओ बिजनेस। तो यहाँ पे कंपनी ने multi year drug development and manufacturing contract जीता है एक ग्लोबल लाइफ साइंस कंपनी के साथ। ये सीडीएमओ बिजनेस के साथ साथ इनका लॉरस बायो नाम का एक और वर्टिकल है जो फूड प्रोटीन पे काम करता है। तो ये दोनों ही बिजनेस सेगमेंट्स पे कंपनी बहुत ज़्यादा बुलिश है दोस्तों। एक और चीज़ जो मुझे बहुत पॉजिटिव लगी मैनेजमेंट की कमेंट्री और इंटरव्यू से, वो ये है कि कंपनी ट्रैक पे है 2023 तक एक बिलियन डॉलर का रेवेन्यू क्लॉक करने के लिए। तो ये लगभग सालाना 7,400 करोड़ का रेवेन्यू हुआ और करंटली पिछले 12 महीनों में ये कंपनी ने 5,100 करोड़ का रेवेन्यू दिया है। तो ये बहुत ही एग्रेसिव और पॉजिटिव रेवेन्यू टारगेट है आने वाले डेढ़ साल के लिए बाय एफ वाई ट्वेंटी थ्री। इन सब के अलावा एक और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट जिस पे हमें क्लोज नज़र रखनी चाहिए वो कोविड नाइन्टीन रिलेटेड मेडिकेशन से है। laurus labs के बहुत अच्छे वर्किंग रिलेशंस है मेडिसिन पेटेंट पूल या एमपीपी नामक ऑर्गेनाइजेशन के साथ। एमपीपी और मर्क का ऑलरेडी एक लाइसेंस एग्रीमेंट है मोलनुपिराविर नामक ड्रग को लेके जो कोविड रिलेटेड मेडिकेशन है। हालांकि अभी बहुत ही अर्ली स्टेजेस है जिसमें बहुत सारे अप्रूवल्स लग सकते हैं, पर ये एक ऐसा डेवलपमेंट है ना दोस्तों जिस पे हमें क्लोज नज़र डेफिनेटली रखनी चाहिए। ये सारे पॉइंटर्स मुझे डिटेल में तब पता लगे जब मैंने मैनेजमेंट के दिए हुए अलग-अलग चैनल्स पे इंटरव्यू देखे, जिसकी लिंक मैं आपके रेफरेंस के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेश कर रहा हूँ। पर दोस्तों अब सवाल आ रहा होगा कि ये सारे पॉइंटर्स तो हमें पता लग गए, पर जनक भाई इसमें एक्शनेबल क्या निकल के आता है? तो दोस्तों मेरा पर्सनल पर्सपेक्टिव शेयर करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। ये वीडियो या एनालिसिस किसी भी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। So please consult your financial adviser before any investment decisions. तो नो डाउट ये स्टॉक शॉर्ट टर्म में प्रेशर में रह सकता है पूरी इंडस्ट्री और ये स्टॉक में नेगेटिव सेंटीमेंट के चलते, जिसकी रीजंस मैंने कुछ ही देर पहले आपके साथ शेयर की है। हालांकि मीडियम और लॉन्ग टर्म में इनके बिजनेस में पॉजिटिव आउटलुक बहुत स्ट्रांगली रीइंफोर्स होता है दोस्तों। तो पर्सनली इसी स्ट्रांग आउटलुक के चलते मैं तो प्रेफर करूंगा ये स्टॉक में बने रहना या होल्ड करना। नो डाउट यहाँ पे एक लंबी अवधि का नज़रिया रखना बहुत ज़रूरी है और थोड़ी सी पेशेंस भी रखनी पड़ेगी। पर laurus labs के बिजनेस फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रांग है, जिसे मैंने डिस्कस किया है ये वीडियो में। तो अगर आपको laurus lab का फुल डिटेल्ड वीडियो देखना है तो उसे ज़रूर चेक कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा।